सब्सक्राइब करें मेरे channel super technology, latest videos के लिए बेल आइकॉन दबाएं।
Welcome to my channel super technology. मेरा नाम Mandeep Dullat. दोस्तों, जैसे हम कॉल को रिकॉर्ड करने की कोशिश करते हैं, ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्डिंग लगी हो या फिर मैनुअली कॉल रिकॉर्डिंग लगी हो, तो वहां पे एक अनाउंसमेंट सुनाई देती है, your call has been recorded. दोस्तों, ये दोनों तरफ रिकॉर्डिंग की वॉइस सुनाई देती है, आपकी तरफ भी और जिसकी आप रिकॉर्डिंग कर, कर रहे हो उसको भी ये आवाज़ सुनाई देगी। तो दोस्तों, ये आवाज़ जब आप कॉल की रिकॉर्डिंग को स्टॉप करते हो तब भी ये सुनाई देती है। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक मेथड बताने वाला हूं कि अगर आप इस अनाउंसमेंट को स्टॉप करना चाहते हो, मींस साइलेंटली कॉल को रिकॉर्ड करना चाहते हो विदाउट अनाउंसमेंट, तो कैसे करनी है, ये सभी देखने के लिए बने रहे वीडियो के एंड तक।
दोस्तों, जैसे हम डायलर से कोई नंबर डायल करते हैं, जैसे यहाँ पे मैं नंबर डायल कर रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पे हम कॉल को रिकॉर्ड करते हैं। दोस्तों, ये कॉल रिकॉर्डिंग ऑटोमेटिक भी हो सकती है और मैनुअल भी हो सकती है। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं
This call is now being recorded.
तो यहाँ पे हमें एक वॉइस सुनाई देती है, this call has been recorded. तो सामने वाले को पता चल जाता है कि आपकी कॉल रिकॉर्ड की गई है। और जैसे ही आप इसे स्टॉप करोगे तो भी यहाँ पे सुनाई देगी आवाज़।
Call recording has now ended.
तो अभी हमने इसे स्टॉप करना है, तो कैसे करना है स्टॉप? तो दोस्तों, आपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करना है। तो आपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करना है। फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपने यहाँ ऐप्स पे क्लिक करना है। दोस्तों, जैसे आप यहाँ ऐप्स पे क्लिक करोगे तो बिल्कुल बॉटम पे आपको एक ऑप्शन दिखेगी, enable alternate phones and contacts. दोस्तों, ये ऑप्शन सिर्फ आपको vivo के फ़ोन्स में ही शो होगी। अगर आपको किसी और फ़ोन में शो हो रही है तो गुड एंड वेल है, अदरवाइज ये ऑप्शन आपको सिर्फ vivo मोबाइल्स में ही शो होगी। आपका फ़ोन ओल्ड है या फिर आपका फ़ोन न्यू है। तो आपने यहाँ अनेबल अल्टरनेट फ़ोन्स पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने इसे अनेबल कर देना है एंड यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ सेट now पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों, उसके बाद आपने यहाँ पे इस डायलर को सिलेक्ट करना है, जो कलरफुल है आपने इस डायलर को सिलेक्ट करना है एंड बैक पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों, यहाँ पे जो डायलर का कलर था वो चेंज हो गया है। अभी यहाँ पे न्यू डायलर शो होना स्टार्ट हो गया है। तो अभी हम यहाँ पे फिर से क्लिक करते हैं एंड फिर से नंबर को डायल करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे जो डायलर था वो टोटली चेंज हो गया है। अभी यहाँ पे रिकॉर्डिंग की ऑप्शन डायरेक्ट शो होनी स्टार्ट हो गई है। तो अभी हम यहाँ पे फिर से रिकॉर्ड पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों, जैसे ही अभी हम यहाँ पे रिकॉर्ड पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे अभी कोई भी वॉइस सुनाई नहीं दे रही, और अगर आप इसे स्टॉप करोगे तो भी यहाँ पे कोई भी वॉइस सुनाई नहीं देगी। तो आप डायरेक्ट यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग को अनेबल कर सकते हो विदाउट अनाउंसमेंट। एंड दोस्तों अगर आप ऑटोमेटिकली कॉल को रिकॉर्ड करना चाहते हो तो उसके लिए आपने यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है एंड कॉल सेटिंग पे क्लिक करना है। कॉल सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने कॉल रिकॉर्डिंग पे क्लिक करना है। कॉल रिकॉर्डिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन शो रही है रिकॉर्ड ऑल कॉल्स ऑटोमेटिकली, तो आपने यहाँ पे इसे इनेबल कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे सभी कॉल्स ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड हो जाएगी। तो इस टाइप से आप कॉल अनाउंसमेंट को क्लोज करके कॉल्स को ऑटोमेटिकली या फिर मैनुअली रिकॉर्ड कर सकते हो।
दोस्तों अगर आपकी किसी भी एप्लीकेशन के लिए कोई क्वेरी है या कोई सजेशन है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपके कमेंट का अप्लाई करूंगा। Thank you for watching, please subscribe my channel for latest updates.